नमस्का दोस्तों सभी का स्वागत है चाट पूंजो की नई वीडियो में आज के सेशन के अंदर हमने एक डोजी कैंडल बनते विए देखिया और यह एक ड्रेगन फ्लाइड डोजी कैंडल है जहां पे ओपन इस इकल टू क्लोज आता है लेकिन एटी हायर साइड मलब एक उ जो डोजी जो ओपन इस इकल टू क्लोज बना है यहां पर वो उपर के साइड बना है इसका मदलब अगें माइल्ड बुलिश और हम जैसा सोच रहें एक बार की उपर का जो गैप है बाविस पान सो का यह जरूर एक बार फिल होना चाहिए तो देखते अभी नेक्स्ट एक मार्केट नीचे आया तो नीचे से एक अच्छी अपॉच्टिनिटी बनीती पर गैफ इन ने किया गैफ फिल करके उपर जाता तो थोड़ा और अच्छा एक यहां पर सेटप बनता था थोड़े पॉइंट से गैफ फिल करने से रह गया अभी इसमें प्ले क्या कर सकते है ट्रेडिंग सेशन के लिए तो आज का हाई इंपोर्टेंट हो जाता है लगबग 22.400 का लेवल निकल के आएगा 22.400 से थोड़ा उपर 22.430 का लेवल है 24.430 पर मेरे इसाब से उस लेवल से पहले ही 22.400 अगर निकालेगा निफ्टी तो यहां पे 100.00 के जो गैफ फिल का अटेम्ट हो जाएगा फिर नीचे के साइट का जैसे कल में बता रहा था नीचे के साइट जादा ध्यान नहीं दे रहे हैं क्योंकि यह जो पैनिक के अंदर जो फॉल देखी गई वो अल्मोस्ट पूरी हो चुकि ऐसा लग रहा है अभी और कोई अनॉंस्मेंट या और जो गैप अप का लेवल ता तो आप देख सकते हो यहां पर जो ओपन इस इकल टू हाई बना हुआ है इसका मतलब यह कि जिस लेवल पर खुला वहां से थोड़ी यहां में सेलिंग देखने मिली और इसमें गैफ फिल हो गया बैंक निफ्टी में अल्मोस्ट थोड़ा सा ए अंदर अगें बाइस पॉजिटिव यह इसका यह मतलब नहीं की नेगेटिव हो जागा क्योंकि हज़े से वहां पर गैप खुला और वहां पर जो प्रॉफिट बुकिंग हुई अच्छा एक्स्पेक्टेशन जो करके गए होंगे और अवरॉल देखा जाए तो यह भी ऐसा कुछ सप्राइज नहीं है तो अल्मोस साइडवेस टू माइनर पॉजिटिव ही आइधिंक मार्केट उसको दिखाना चाहिए बाकी देखते हैं कैसे कल ट्रेड उसके अंदर दिखाई देंगे मिटकेप की अगर मैं बात करूँ तो ओवरॉल अगर बैंक निफ्टी प बनेगी बैंक निफ्टी में तो दोस्तों आज का हाई जो आता है निकल के 48 150 आता है 48 150 निकल गया तो यह गैप फिल होने की प्रॉबेबिटी काफी हाई हो जाएगी तो यह लेवल को हमें नूट करना चाहिए अब बात करते हैं मिटकेप की मिटकेप अच्छा आज प्राइब बीटी इसका मडलब ओवर ऑल जो इसके अंदर ये डर्फ बेयक्टां मिला था पिछले तिन के लोग काई इन एक session को निकाल दे almost जो पिछले अफ्टे का लो का ये जो बना था उसके बाद जो breakdown मिला और breakdown के बाद वापिस उपर चले गया तो अगर हमें इसको candle by candle price action read करना चाहे तो यहां पर एक gap down opening देखने मिली उसके बाद तीन candle बनी जिसमें से एक डोजी थी एक स्पिनिंग टॉप थी इसको spinning टॉप बोलेंगे इसको भी आप बोल सकते थोड़ी white body spinning टॉप और इसको बोल सकते हो आप एक bearish engulfing type candle बनी next उसके बाद क्या देखने मिला gap down और सीधा नीचे गया है लेकिन यहां पर क्या देखने मिला यहां पर आपको hammer formation देखने मिला यहां पर bearish candle देखने मिली यहां पर डोजी देखने मिली gap up के साथ यह हो गया आपका morning star pattern मदलब यहां पर अगर आप price action रीट करने की कोशिश करोगे तो आपको दिखाई देगा पैनिक हुआ यहां पर हमें news पता है क्यों पैनिक हुआ पैनिक होने के बाद market ने sustain किया last वाला जो यह candle ता वो टाइम पर थोड़ी serious news थी पर वो भी उसके बाद कोई escalation हुआ नहीं और उसके बाद अभी फिर gap up के साथ opening मिली इसका मलब clear cut यह यहां पर morning star जो बंद रहा है वो एक काफी bullish setup की और इशारा कर रहा है तो मेरे इसाब से अगर कल के trading session के अंदर इस डोजी candle का हाई निकाल देता है हलाकि morning star का अगर आपको actual trigger चाहिए तो 49 750 के उपर आएगा लेकिन यहां पर aggressive हो सकते 49 250 49 250 लेवल निकलने के बाद यहां पर आइधिंग फिल की फिर एक मूव होनी चाहिए और यहां पर भी अपसाइट का अब अब अच्छा परफॉर्म करना चाहिए अभी दोस्तों यूएस का अगर में मार्केट देखता हूं तो वहां पर रिवर्सल आ गया अगर यूएस मार्केट का हम चाट देखते हैं तो लाज्ट रेडिंग सेशन की और गौर करते हैं एक बार लोड हो है तो यहां पर देखिया है रिवर्सल आया लाज्ट रेडिंग सेशन के अंदर यह डाव फ्यूचर देख रहे हम तो आपको यहां पर यह फॉल दिखाई देगी बेसिकली और इसके बाद यहां पर रिवर्सल बनते वे दिखाई दिया आज के ट्रेडिंग के अंदर भी थोड़ा मार्केट उपर गएते अब जो है तोड़ा यह फेस कर रहे हैं सेलिंग यहां पर मेरे को लग रहा है कि यह जो रजिस्टेंस लाइन बनी है आप देख सकते हो रेड़ वाली इसके ऊपर निकल जाएगा आज ऐसा काफी हाई प्रोबैबिलिटी लग रहा है अच् साइडवेस है डॉला इंडेक्स साइडवेस है सही इन्दा सेंस थोड़ा एलिवेटेड लेवल पर ही है वाट ओवर अभी के इसाप से जो ब्रेंट बीएवियर दिखा रहा था उसके अंदर अगर हम देखे तो यहां पर देखो ब्रेकडाउन का अटेम्ट हो रहा है ब्र से 84.5 यह आपका लेवल वह होगा जापर इसने एक बार रीटेस्ट लिया था ब्रेक आउट लेकर देखते आज क्या करता है ब्रेंट अवरॉल देखा जाए तो बायस पॉजिटिव यह स्टॉक के बारे में बात करते हैं तो नैशनल अलिमिनियम के अंदर ब्रेक आउट म के अंदर 173 यह लेवल इदम इंपोर्टेंट हो जाएगा अभी इस लेवल के ऊपर है जब तक हम इसके अंदर बुलिस बायस रखेंगे और मैं आपको इसके अंदर अपडेट दे दूंगा एक बर इसके अंदर फॉदर कुछ डवलोप्मेंट होगा तो लेकिन यह कई कोई शेर में बाइंग भी चल रही थी कोई शेर में सैलिंग भी चल रही थी ओवराल जो मार्केट ब्रेथ ता वन आल्मोस्ट इक्वल ता इस वजह से वापर एक आपको यह चीज़ देखने मिलती है यहां पर बात करते हैं पीन बी आउजिंग की इसने भी सेमी देको कुछ प्रोग्रेस दिखाने चाहिए अब नेक्स टेडिंग सेशन के लिए दो चार्ट स्टडी दिखाई देती है उसमें से जी अगर गुजरात स्टेट फॉर्टिलाइजर काफी एक अच्छा कप एंडल पैटन बनाया इसने तो मेरे कोई चार्ट काफी अच्छा लगा आज के सेशन के अंदर वॉल्यूम भी अच्छी है अगर हम देखे है वॉल्यूम पर तो आप समझेए 2x या 1.5x ऑफ दी वॉल्यूम है पिछले 6-7 दिनों की अभी इसके अंदर इंपॉर्टेंट लेवल क्या होंगे अब काउंटर है नियर अबट 240 मेरे साब से इंपॉर का इन का जो लेवल है वो 245 के आसपास आएगा लेकिन इसमें चोट असा ओवरेड रिजिस्टेंस है तो 248 के ओपर जैसे जी जी एससी जाएगा तो इसके अंदर डेफिनिटली एक बड़ी रिवर्सल वाली मूव दिखाई दे सकती है अब ऐसा क्यूंकि कप एन हैंडल ब पर हम फोकस रखेंगे जो कांटर है वो ब्रेक आउट है अभी यह ब्रेक आउट सून था यह ब्रेक आउट कांटर एक मैं देख रहा हूं फिलाल तो सीमेंस के अंदर फ्लाइक पटन का ब्रेक आउट हो गया है आज का सेशन ना इंपोर्टेंट था इसलिए क्योंकि इसक सकते सीमेंस के अंदर एक्टिविटी स्टाट कर दी बाइंग अक्टिविटी अब इससे क्या हुआ आप देख सकते हूं यहां पर ब्रेक आउट हो गया पिछले कुछ दिनों का जो यह हर्डल ता दो हफ्तों में यह फसावा था उसका फाइनली ब्रेक आउट मिल गया और फ्लैक पैटन का ब्रेक आउट एक अच्छा का सा दिखाई दे रहा है जापे पूल एक अच्छा डिस्टेंस का बनावा है और जो इसमें ता उसके टॉप मोस्ट 15 परसंट के अंदर बना इसका मदलब यहां पे जब इतना बुरा खबर चल रहा था ओवराल मार्केट गिर तो इसके अंदर ब्रेक आउट का कंफर्मेशन भी हो जाएगा आपका और मेरे सबसे फिर इसके अंदर फॉलो अप ब्रेक आउट मूव दिखी जा सकती है तो यह दो चार्ट स्टडी है जापे एक पे ब्रेक आउट दिखाई दे रहा है फ्लैक पैटन का और आज जैसा हम हम देख रहे थे कि मिट कैप के अंदर जो भी ऐसे स्टक्चरत है हमने जो कल काउंटर देखे थे चार्ट स्टडी में जैसे नेशनल अलिमिनियम या पी एन भी वह थोड़ा नीचे बंद हो तो उसके बावजूद भी यह काउंटर ने स्ट्रेंड दिखाई इस वज़े से यह वाला काउंटर रेडार पर आ रहा है तो यह ब्रेकाउट काउंटर हो गया और GSFC का आपका ब्रेकाउट सून काउंटर हो गया बायस क्यूंकि अपसाइड ही है इस वज़े से दोनों जो चार्ट स्टडी देख रहे है वो थोड़ी बुलिस बायस ही है तो दोस्तों मैं